नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Maha khabar. आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो हमें सब्सक्राइब करें, शेयर करें। mcd की ओर से मेयर चुनाव कराने के तीन असफल प्रयास के बाद आज दिल्ली को नया मेयर मिलने की पूरी संभावना है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद बुधवार को मेयर पद के लिए चुनाव होगा। दिल्ली के उपराज्यपाल वीके सक्सेना की ओर से निगम की बैठक बुलाने की मंजूरी दिए जाने के बाद मेयर, डिप्टी मेयर और स्थायी समिति के छह सदस्यों के लिए चुनाव होंगे। सुप्रीम कोर्ट ने 17 फरवरी को महापौर, उप महापौर और नगर निकाय की स्थायी समिति के सदस्यों के चुनाव की तारीख तय करने के लिए दिल्ली mcd की पहली बैठक बुलाने के लिए 24 घंटे के भीतर नोटिस जारी करने का आदेश दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने आम आदमी पार्टी की मेयर पद के उम्मीदवार शैली ओबराय की याचिका पर सुनवाई के बाद यह आदेश जारी किया है। हालांकि चुनाव से ठीक एक दिन पहले बीजेपी की ओर से दावा किया गया कि कुछ भी हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा था कि एलजी की ओर से नॉमिनेटेड सदस्य मेयर इलेक्शन में वोट नहीं डाल सकते। दिल्ली सरकार निगम अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन के अनुसार नगर निगम चुनाव के बाद सदन के पहले सत्र में मेयर और डिप्टी मेयर का चुनाव किया जाता है। हालांकि mcd इलेक्शन हुए दो महीने से अधिक समय हो गया है। नगर निगम चुनाव पिछले साल 4 दिसंबर को हुए थे। mcd इलेक्शन के एक महीने बाद 6 जनवरी को पहले सदन की बैठक बुलाई गई थी। बीजेपी और आम आदमी पार्टी के सदस्यों के हंगामे के बाद सदन की कार्यवाही स्थगित कर दी गई थी। इसके बाद 24 जनवरी और फिर 6 फरवरी को बुलाई गई दूसरी और तीसरी बैठक भी निष्फल रही। मेयर इलेक्शन से ठीक एक दिन पहले मंगलवार को बीजेपी नेताओं ने दावा किया था कि कुछ भी हो सकता है। बीजेपी ने संकेत दिया था कि आम आदमी पार्टी के बहुमत और नामित सदस्यों के मतदान के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बावजूद उसे चौंकाने वाले परिणाम की उम्मीद है। चुनावी गणित आपके पक्ष में है, जिसके पास मेयर के चुनाव में पड़ने वाले कुल 274 वोटों में से 150 वोट हैं, जबकि भाजपा के पास 113 वोट हैं। बीजेपी उम्मीदवार रेखा गुप्ता की संभावना के बारे में पूछे जाने पर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने कहा कि हम यह सुनिश्चित करेंगे कि बुधवार दिल्ली को अपना मेयर मिल जाए, लेकिन वहां कुछ भी हो सकता है। दिल्ली बीजेपी प्रवक्ता प्रवीण शंकर कपूर ने भी दावा किया है कि महापौर के चुनाव के नतीजे लोगों को आश्चर्यचकित करेंगे, लेकिन उन्होंने पार्टी की रणनीति के बारे में विस्तार से बताने से इनकार कर दिया है।